नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Samvaad TV में। मैं हूं आपके साथ सूरज तिवारी। इस वक्त मैं मौजूद हूं प्रयागराज में और प्रयागराज में एक गंगा के तट में ये एक बाबा लेटे हुए हैं। आप देख सकते हैं जो कांटों में लेटे हुए हैं। ये देख सकते हैं इनके पीछे भी कांटा जो इनके जिसमें आसन में है वो कांटा है और ऊपर भी इनके कांटा रखा हुआ है। ये शंकर जी का डमरू है जो बजा रहे हैं और भस्म भस्म की लेप किए हुए हैं। इन्हें किसी प्रकार का कोई दर्द नहीं हो रहा है, किसी प्रकार की कोई कराहना नहीं हो रही है। बड़े आराम से तकिया की तरह ये साल रखे हुए हैं और लेटे हुए हैं और डमरू बजा रहे हैं और ये हाथ ऐसे करके लोगों को आशीर्वाद दे रहे हैं। मैं बाबा से बात करूंगा, पूछूंगा ये जो कर रहे हैं कब से कर रहे हैं, उसके पीछे क्या कारण है, क्योंकि इंसान के शरीर में थोड़ी सी भी चोट आ जाती है तो वो कराह उठता है, लेकिन ये इतने बड़े कांटों में, नुकीले कांटों में लेटे हुए, किसी प्रकार की कोई दर्द नहीं, किसी प्रकार की कोई कराह नहीं। बाबा क्या नाम है आपका?
हाँ? हेलो, लल्लन लल्लन नाम है हमारा, लल्लन नाम है बाबा का, गोरखपुर से।
क्या नाम है? कहाँ से आए हो? गोरखपुर से आए हो।
हाँ,
कितने दिन हुआ यहाँ आए?
एक महीना हो गया हमको, एक महीना एक महीना हो गया हमको।
एक महीने हो गया। अच्छा, तो एक महीने से आप यहीं हो गंगा के तट में।
हाँ, बस एक महीना से यही है पर
तो ये कांटों में लेटने के पीछे क्या कारण है?
पेट न करा दे, पेट न करा दे कुछ,
क्या पेट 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 न करा दे तो कांटों में क्यों लेटते हैं, मैं ये पूछ रहा हूँ। ये कांटे आपके चुभते नहीं है?
ये समाधि है ना।
समाधि है तो ये कैसी समाधि है कि शरीर को इतना कष्ट दे रहे हैं आप और समाधि है?
हाँ,
क्या हुआ? बोलो बोलो।
हेलो, हाँ,
हाँ हाँ, मैं पूछ रहा हूँ ये कैसी समाधि है कि आप शरीर को इतना कष्ट इतने नुकीले कांटों में लेटे हुए हैं?
पाँच साल से लगाते हैं हम लोग। हाँ हाँ, यही हमको इतनी है। हम गोरखपुर से,
तो कहाँ से सीखा था ये आपने? गोरखपुर से किसने सिखाया था?
हम भी सीखे हैं, बच्चे से सीखे हैं हम हैं हम छोटे बच्चे से सियान से हम कांटा लगाते चले आए थे।
कौन बच्चा? तो ये कांटा आपके शरीर में चुभता नहीं है?
चुपता है क्या नहीं, दर्द हो गया था क्या होगा बताइए।
चुभता है, दर्द नहीं होता? एक छोटा सा कांटा किसी के पैर में चुभ जाता है तो कराह उठता है। आप बताइए इतने कांटों में लेटे हुए हैं।
हाँ,
तो आपकी ये जो प्रतिज्ञा है कब तक है, कितने सालों तक आप लेटने वाले हैं इसमें, कब तक लेटे रहेंगे?
अब शाम तक रहेंगे, शाम तक,
हाँ, शाम तक नहीं, कितने सालों तक? पांच साल से आप बता रहे हैं लेटे हुए हैं, कितने सालों तक आप लेटे रहेंगे इस कांटे में?
बस मेला तक रहेंगे, मेला चले जाएंगे इधर खाटू नरेश।
मेला तक। मेला के बाद कहाँ चले जाएंगे? तो वहां भी ये कांटों में लेटते हैं।
हाँ, खाटू नरेश जाएंगे, बस जंगल से लाते हैं हम।
ये कांटे आप कहाँ से लेकर आए? जंगल से। यहाँ कहाँ से लेकर आए? लेकर हाँ वहीं से, गोरखपुर से आए थे साथ में।
नहीं, ये बगल से लाए हैं।
हम्म, और क्या क्या कर लेते हैं आप?
बस कुछ नहीं।
बस कांटे में बस में लेटते हैं। तो बाबा और कुछ प्रतिज्ञा कर सकते थे और बहुत सारे भक्ति मार्ग के रास्ते हैं, पूजा ध्यान कर सकते थे। कांटों में लेट कर आप डमरू बजा रहे हैं, ना कोई प्रतिमा है शिव की, ना कोई भगवान की प्रतिमा है, आप केवल कांटों में लेट कर ये कैसा करतब दिखा रहे हैं, शरीर को कष्ट देकर। आपके कारण कोई और बच्चा ऐसे करने की कोशिश करेगा।
नहीं करेगा बच्चा ना, नहीं करेगा हमारे साथ।
और ये शरीर में क्या लगाए हुए हैं? भस्म है,
हाँ बस।
भस्म के लिए आपके साथ बच्चे भी हैं।
हाँ बच्चे हैं।
चलिए, तो ये देखिए मेरे साथ ये बाबा हैं और ये कांटों में जो जिस तरह से आप देख रहे हैं लेटे हुए हैं, बोल रहे हैं कि पेट जो है उस पेट के पालने के लिए मैं लेटा हुआ हूँ, लगभग पाँच सालों से ऐसा कार्य कर रहा हूँ। बाबा जो है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से आए हुए हैं और कांटों में ये देखेंगे किस तरह लेटे हुए, किसी प्रकार कोई ये अब मैं पीछे दिखाना चाहूँगा, ये जो कांटे हैं ये नुकीले कांटे, किसी प्रकार कोई कांटा ऐसा नहीं पीछे कांटे ना हो, पीछे भी कांटे हैं और ऊपर भी अपने ऊपर कांटे का जो ये कांटे का जो ये देख रहे हैं ये पूरा रखी हुई लकड़ियाँ हैं। और ये देखिए पीछे ही इनके जो है ये थोड़ी सी लकड़ी से अपना आसन बनाए हुए हैं और ऐसा बोल रहे हैं कि लगभग पाँच साल से ये लेटे हुए हैं और आगे भी ऐसा करते रहेंगे। जहाँ जाते हैं अपना ये जो कांटा लिए हैं ये लेकर साथ में जाते हैं। मैं दर्शकों से यही कहना चाहूँगा कि आप ऐसा करतब दिखाने की कोशिश जरूर न करें, कतई न करें। वीडियो जर्नलिस्ट आशीष के साथ सूरज, Samvaad T V.
Can anybody out there hear me? Hear me?